Hello everyone, welcome back to my channel. So आज हम बनाने जा रहे हैं Aam Panna, जिसके लिए हमें चाहिए ये कच्चे आम, जिनको लोग कैरी भी बोलते हैं। सो, कच्चे आमों को अच्छे से धो लिया है मैंने और ये डाला मैंने कुकर में और पानी पानी उतना ही डालना है जिसमें ये आम थोड़े डूब जाएं, क्योंकि इस पानी को हम दोबारा यूज़ नहीं करने वाले। चार पांच सीटी दिलवा के हमने ये आम को पका लिया है। अब इसको हमने निकाल लिया प्लेट में। आप देखिए कि इसमें कितना क्रैक पड़ गया है, तो it means कि ये अच्छे से आपके बॉयल हो चुके हैं। तो इसको हमने प्लेट में निकाल लिया। अब हम थोड़ा इसको ठंडा करेंगे, क्योंकि गरम-गरम आम में आपका हाथ जल जाएगा। तो थोड़े से ठंडे हो गए हैं, इनको हम छील लेंगे। इसका पूरा पल्प हम अच्छे से निकाल लेंगे। अच्छे से निकालने का मतलब है कि जो इसका छिलका है ना, उसमें से भी आपने अच्छे से खरोच के अच्छे से स्क्रैप करना है, उसको स्क्रैच करके निकालना है। तो ये सारा का सारा हमारा पल्प इसमें से जितना भी है सब हम निकाल लेंगे। गुठलियों से भी अच्छे से हमने इस तरह से चाकू की हेल्प से पूरा पल्प निकाल लेना और गुठलियाँ बिल्कुल हमारी रह जाएंगी खाली। तो ये अच्छे से पल्प मैं निकाल रही हूँ इसमें से। देखो थोड़ी सी मेहनत ज़रूर लगती है, हाथ से थोड़ा स्लिप करता है, बट कोई बात नहीं, हाथ अच्छे से धुले हुए हैं हमारे। <laughs> तो ये हमने अच्छे से पल्प निकाल लिया है। एक एक करके हमने सारे mangoes में से जितने भी हमने बॉईल किए थे इन सब में से ये देखो पल्प निकल चुका है। ये हमारा पल्प रेडी है। अब इस पल्प को हम मिक्सी में, अ, मिक्स करेंगे, मिक्सी में पीसेंगे। तो मैंने डाला एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक हरी मिर्ची और थोड़ा सा पुदीना। पुदीना आप सबको पता है गर्मियों के लिए बहुत अच्छा होता है और ये बड़ा अच्छा फ्लेवर आता है। थोड़ा सा मैंने डाला काला नमक जो मैं घर में बनाती हूँ और इसको फिर मिक्सी में चला दिया। अब हमने इसको अच्छे से छान लेना है। हमने छानना क्यों है कि कोई कन या कोई फाइबर आम का पिसा ना हो अच्छे से, तो वो हमारा जूस में नहीं आएगा जब भी हम Aam Panna बनाएंगे, तो इसलिए हम इसको छानते हैं। अब बारी आती है चाशनी बनाने की। तो मैंने ऑलमोस्ट, अ, एक किलो के करीब मेरे आम थे और मैंने उसके लिए लिया है, अ, आधा किलो के करीब चीनी। तो हमने बनानी है इसकी चाशनी। चीनी डाली और पानी उतना डालना है जितने में चीनी हमारी डूब जाए, उससे ज़्यादा पानी नहीं डालना। ये डाला मैंने एक लेमन का जूस। ये हम इसलिए डालते हैं ताकि ये जो हमारी चीनी है, शुगर सिरप बनता है, वो क्रिस्टलाइज ना हो, मतलब वो जम ना जाए, इसीलिए हम इसमें डालते हैं लेमन। जब चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए, दो तीन उबाले आ जाएं, फिर हम इसमें डालेंगे पल्प जो हमने पूरा अच्छे से छान लिया था, जिसमें कोई भी ऐसा कण नहीं है कि जब हम पिएं और हमारे मुंह में वो हमें हमारे टेस्ट को ख़राब करे। पल्प डालने के बाद अच्छे से हमने इसको मिक्स करना है ताकि ये, अ, जो पल्प है और जो शुगर सिरप है वो अच्छे से एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाए। आप देख सकते हैं थोड़ा सा टाइम लगता है बट ये अच्छे से मिक्स हो जाता है। तो हमने इसको चलाते रहना, थोड़ा सा कम सेक कर लेना, तेज़ आंच पे मत मिक्स करना क्योंकि ये उबल के ऊपर आएगा तो संभालना मुश्किल हो जाएगा, इसीलिए गैस की को सिम करके फिर हमने बॉईल करना है।
ये देखो इसमें बॉयल आ रहा है। ये चार से पाँच मिनट हमने इसको पकाना है मीडियम फ्लेम पर और ये हमारा अच्छे से सिरप बन जाएगा। अच्छे से हमारा ये कॉन्सेंट्रेट रेडी कर रहे हैं हम आम पन्ना का। तो आप देख सकते हैं ये बॉयल हो गया। अब ये आप इसकी कंसिस्टेंसी देखो, ये शुगर सिरप के जैसे हो गया, एक सिरप बन गया है। अब हमने चेक करनी है एक तार वाली, जब हम इसको इस तरह से देखें तो एक तार की चाशनी बननी चाहिए, मतलब एक तार का सिरप बनना चाहिए। अब हमारा आम पन्ना रेडी है। डालिए बर्फ़ और एक कॉन्सेंट्रेट, साथ में पुदीना डाला है मैंने कि थोड़ा सा एक फ्रेश फ्लेवर भी आ जाए पुदीना का, ऑलरेडी इसमें तो है ही है। पानी ऐड कीजिए, चम्मच से हिलाइए उसको अच्छे से। अगर आपको लगता है कि और थोड़ा नमक डालना है तो आप नमक भी डाल सकते हैं। बाकी मीठा तो हमने इसमें डाला ही हुआ है। और ये इतना refreshing drink बनता है गर्मियों के लिए, ओ my God. सबको पता है कि आम पन्ना हमारी गर्मियों के लिए बहुत अच्छा होता है। जब हमारी बॉडी में लू लग जाती है तो हम इसको पीते हैं। Thank you so much.